पूतना के अंद की कथा तमाम कोश्यों के बाद इस बार तुष्टकंस ने पूतना नाम की एक राप्चिसी को कान्हा को मारने के लिए गोकुल भेजा इस राप्चिसी ने सुन्दर महिला का रूप लिया और कोकुल की कलियों से बुटियों नंदलाल के घर पहुचे जहां कान्हा पहले से ही मन ही मन मुश्कुरा रहे थे मानों वे जानते थे कि आज कुछ नया रोमान छोने वाला है सुन्दर इस्त्री के रूप में आई राप्चिसी पूद्ना ने स्रीकिष्ण को अपनी गोद में उठाया और उन्हें इस्तन पान कराने लगी पूद्ना के इस्तन से निकला हुआ दूद जहर के समान था जो नोजात पच्चे के मरत्यों का कारण बन सकता था लेकिन कानहा तो भर के रूप थे वे राप्चिसी के मन सा समच देते और उन्हें दूद की जगे में राप्चिसी के प्राण खीच दिये पूतना दर्द से तडपने लगी और कानहा के साथ जंगल की ओर उड़ चली परंद अंतते पूतना ने प्राण त्याग दिये